हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है परमजीत सिंह और आप देख रहे हैं electrical hit channel. और दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे नौ वाट के LED bulb से हम Universal LED tester बनाएंगे, जिससे आप छोटी से छोटी एलईडी से लेकर बड़ी से बड़ी एलईडी तक आप उसे चेक कर पाएंगे। और उस Universal LED tester से आप कोई भी इलेक्ट्रिकल चीज़ को चेक कर पाएंगे। उसके लिए हमें चाहिए एक बल्ब जो ख़राब हो लेकिन उसका ड्राइवर बिल्कुल सही हो। तो दोस्तों, इसको हम पहले चेक कर लेते हैं। तो दोस्तों, ये देखिए, ये हमारा LED bulb ख़राब है, लेकिन इसमें आमतौर पर यही प्रॉब्लम आती है, जो हमारी एलईडी है वो अंदर से एक एलईडी इसकी ख़राब हो जाती है। तो वैसा ही बल्ब हमने लेना है, तो मैं आपको चेक करके बता देता हूँ। तो ये देखिए दोस्तों, हमने पहले से ही इसको जो हमारी एलईडी है उसको साफ करके रखा हुआ है। तो ये बाकी बिल्कुल ठीक है बल्ब। ये देखिए दोस्तों, ये देखिए दोस्तों, हमारा LED bulb बिल्कुल ठीक है, लेकिन एक एलईडी इसकी उड़ी हुई है। तो दोस्तों, हमें क्या करना है, सबसे पहले इसको डिस्कनेक्ट कर लेते हैं। अब दोस्तों, इसके कनेक्शन हमने खोल लेने हैं। और उसकी जो एमसीपीसी है दोस्तों, उसको हमने खोल लेना है। अब दोस्तों, अब हम इसके जो हीट सिंक है इसको बाहर निकाल लेंगे। अब दोस्तों, इसका जो ड्राइवर है उसको भी हम बाहर निकाल लेंगे। तो दोस्तों, हमने ये ड्राइवर निकाल लिया है, ये बहुत ही अच्छा ड्राइवर है। दोस्तों, अब हमने एक डायोड लेना है, इसका नंबर है I N four double zero seven. इसकी जो सिल्वर वाली पट्टी है वो दोस्तों नेगेटिव वाली है और जो ब्लैक वाली पट्टी है वो पॉजिटिव वाली है। और दोस्तों, जो हमने
MCPCB।
इसके भी दो पार्ट हैं, एक छोटे वाला एक बड़े वाला। जो बड़े वाला पार्ट है वो इसका नेगेटिव वाला पार्ट है और जो छोटे वाला पार्ट है वो पॉजिटिव वाला पार्ट है। तो हमें क्या करना होगा, तो दोस्तों जो हमारी पॉजिटिव वाली साइड है डायोड की, उसको हमने इसके पॉजिटिव वाले पॉइंट पे लगा देना है। इसको पॉजिटिव वाली साइड पे लगा देना है कुछ इस तरह से। अब दोस्तों हमने एक अब दोस्तों एक ब्लैक वायर का पीस लेना है और जो हमारा दूसरा दूसरी साइड बची थी वहाँ पे हमने इस वायर को लगा देना है। अब दोस्तों हमें एक डिब्बी लेनी है कुछ इस टाइप की, आप कोई भी डिब्बी ले सकते हो, और इसके ऊपर एक स्विच लगा देना है ऑन ऑफ वाला। तो दोस्तों आप भी कोई भी डिब्बी ले सकते हो। और जो जो हमारी एलईडी है इसको हमने इसके ऊपर फिट कर देना है और जहाँ से हमने वायर निकालनी है वहाँ से हमने इसको सुराख कर लेना है। कुछ इस तरह से। और दोस्तों जो हमने स्विच लगाया है, इस दोस्तों जो हमारा स्विच है उसकी एक साइड को हमने इस वाले पॉइंट को छोड़ देना है और जो दो, दो पॉइंट है उनके ऊपर हमने एक जो डेढ़ सौ ओम की रेजिस्टेंस है उसको हमने लगा देना है कुछ इस तरह से। डिब्बी को दोस्तों अब हमने इसको इसके ऊपर फिट कर लेना है और हमने जो हीट सिंक है उसको दो सुराख कर लिए हैं और इस डिब्बी को भी दो सुराख किए हुए हैं। तो दोस्तों अब हमारी जे जो हीट सिंक और प्लेट है जो फिट हो चुकी है। अब हम जो ब्लैक वायर है इसको हम इसके बीच से निकाल लेंगे कुछ इस तरह से, और जो ड्राइवर है उसको हम इसके बीच में ऐसे रख के
दोस्तों जो हमारे ड्राइवर की इनपुट है।
उसको हमने टू पिन टॉप लगा लेना है।
दोस्तों, हमारा टू पिन टॉप लग चुका है, अब हम इसकी टेस्टिंग कर लेते हैं। तो दोस्तों, इसकी अब हम इस टेस्टिंग करेंगे। तो इसको हम दोस्तों पावर पॉइंट के ऊपर लगाते हैं और इसको ऐसे लगाएंगे।
दोस्तों दोस्तों हमारा LED tester बन चुका है। और ये देखिए दोस्तों, अगर आपने किसी भी चीज़ की कंटिन्यूटी चेक करनी है तो इसके ऊपर चेक कर सकते हो। तो दोस्तों, अगर जैसे कि ये वाली हमारी
नौ वाट की एमसीपीसी है तो आप इसे आराम से चेक कर सकते हैं। पॉजिटिव की जगह पॉजिटिव लगाना है और नेगेटिव की जगह नेगेटिव लगाना है। जहाँ अगर आपने अकेली SMD चेक करनी है तो भी ये tester बहुत ही अच्छा है, लेकिन अगर नौ वाट से बड़ी है, बारह वाट, पंद्रह वाट, अठारह वाट, तो ये नहीं चलेगी दोस्तों। दोस्तों, जो हमने Universal LED Tester बनाया है उसका ड्राइवर बहुत छोटा है, नौ वाट तक है, तो वो सौ वाट तक कैसे चेक करेगा। तो दोस्तों दोस्तों कई कई वीडियो यूट्यूब के ऊपर ऐसे हैं जो कि प्रॉपर सही नहीं हैं, लेकिन कुछ हद तक ठीक हैं। दोस्तों, हमने पहले यूट्यूब के ऊपर कई वीडियो देखे और देखने के बाद में ये video बनाया और जो उसका रिजल्ट आया वो आपके सामने है।
तो दोस्तों, ये video आपको कैसा लगा कमेंट करके बताएं। video को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।